हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बात करेंगे tattoo की। Tattoo बिल्कुल ट्रेंड में है और जिसे देखो वो tattoo बनवा रहा है। लेकिन क्या होता है कि कभी-कभी लोग परमानेंट tattoo बनवा लेते हैं जिसे रिमूव करना मुश्किल होता है और ये उनके पछतावे का कारण भी बन जाता है। रीज़न चाहे जो भी हो, अगर आप भी अपना परमानेंट tattoo परमानेंटली रिमूव करवाना चाहते हैं तो आज हम बात करेंगे लेज़र tattoo removal treatment की। तो चलिए जानते हैं इस ट्रीटमेंट के बारे में। इस ट्रीटमेंट के दौरान लेज़र किरणें त्वचा के भीतर तक जाकर tattoo की स्याही को सोख लेती हैं। अलग-अलग रंगों के tattoo के लिए अलग-अलग लेज़र की ज़रूरत होती है, जिसकी एक अवशोषण तरंग होती है जो इन रंगों के साथ मेल खाती है। Tattoo के कण लेज़र किरणों को सोखते हैं और गर्म हो जाते हैं और फिर छोटे कणों में विस्फोटित हो जाते हैं। इन छोटे कणों को हमारे शरीर का इम्यून सिस्टम धीरे-धीरे सोख लेता है और इसके चलते tattoo मिटने लगता है। इस तरह से tattoo को रिमूव करने का प्रोसीजर स्टार्ट होता है। तो जानते हैं कि कितने सेशंस की ज़रूरत होती है। इसके लिए कई सेशंस की ज़रूरत पड़ती है, जिनकी संख्या दो से दस के बीच हो सकती है। एक सेशन में दो महीने का अंतराल होता है ताकि विभाजित tattoo की स्याही साफ हो सके। दूसरा, सेशंस की गिनती इस बात पर भी डिपेंड करती है कि आपका tattoo किस कलर का है और ये कितना पुराना है और इसका साइज कितना है। तो जब आप tattoo Remove करवाने जाते हैं तो आपके डर्मेटोलॉजिस्ट आपको उस वक्त बताएंगे कि आपको कितने सेशंस लगेंगे और इसकी कॉस्ट क्या होगी। Tattoo Remove करवाने जाते हैं तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होता है। जैसे कई लोगों का मानना है कि लेज़र tattoo एलिमिनेट की प्रक्रिया शुरू करने का मतलब है tattoo को पूरी तरह से मिटाना और इसकी पूरी प्रक्रिया से गुजरना, लेकिन ऐसा नहीं है। खासकर जब आप tattoo को पूरी तरह से मिटाने के बजाय उसमें कुछ बदलाव चाहते हैं या नए रंगों का प्रयोग करना चाहते हैं। आमतौर पर इसमें तीन से पाँच सेशन लगते हैं। इसके अलावा लेज़र tattoo removal धीरे-धीरे रंग उतारने की प्रक्रिया है और ये तत्कालिक नहीं है। रंग की प्रत्येक परत को धीरे-धीरे हटाया जाता है, इसके लिए थोड़ा टाइम लगता है। तो चलिए जानते हैं अब कि लेज़र tattoo removal treatment के बेनिफिट्स क्या हैं और इसके रिजल्ट्स कैसे होते हैं। Tattooremoval वाले मामलों में ज़्यादातर tattoo बिना कोई निशान पीछे छोड़े पूरी तरह से मिट जाते हैं, लेकिन कई बार कुछ निशान छूट भी जाते हैं। Laser treatment ज़्यादा दर्द भरी नहीं होती है और इसके जो निष्कासन होता है वो अमूमन सुन्न करने वाली क्रीम के प्रभाव में किया जाता है। इसमें मरीज़ को पहले से भर्ती होने की कोई ज़रूरत नहीं होती है और वह अपनी नॉर्मल लाइफ में फ़ौरन वापस आ सकता है। हालांकि जिस जगह पर ट्रीटमेंट किया गया है वहाँ थोड़ी सूजन और लालपन देखा जा सकता है, लेकिन ये कुछ ही घंटों में ठीक हो जाता है।
तो चलिए अब जानते हैं कि इस प्रोसीजर की कॉस्ट क्या होती है। tattoo बनवाने से पहले इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि इसे हटाना बनवाने से ज़्यादा महंगा साबित होता है, लेकिन tattoo हटाने की कीमत आकार और रंग पर निर्भर करती है और कितने सेशन लगेंगे और आप ट्रीटमेंट कहाँ से ले रहे हैं इस बात पर भी निर्भर करता है।